हेलो एवरीवन दोस्तों, welcome back to the channel of Sarang Gujarathi's commerce academy. कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सभी लोगों का जो भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का पढ़ाई है वो बहुत अच्छे तरीके से वहाँ पे आपका चालू होगा और आप लोगों का जो प्रिपरेशन है अच्छा खासा वहाँ पे हो चुका होगा, ठीक है। सो देखो यार, आज से मैं आप सभी लोगों के लिए क्या करने वाला हूँ कि मैं आप सभी लोगों को देखो कि जो भी आपके अकाउंट्स के अलग अलग दस चैप्टर्स है, ठीक है। अभी देखो आप एग्जाम के पहले टाइम पे वहाँ पे ना ये सारी चीज़ें इमीडिएटली मतलब हर एक क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आप सभी लोगों को यहाँ पे क्या करके दे रहा हूँ देखो दोस्तों कि मैं आप लोगों को है ना जितने भी आप लोगों के हर एक चैप्टर के टेक्स्ट बुक में जो भी क्वेश्चन है, जैसे आपके इलस्ट्रेशन रहने दो या प्रैक्टिकल प्रॉब्लम रहने दो, ठीक है। तो देखो वैसे अगर देखा जाए तो हम लोगों ने सारे जो भी क्वेश्चन है वो करने चाहिए, ओके, बिफोर एग्जामिनेशन, बट ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ आप लोगों के लिए दोस्तों कि हर एक क्वेश्चन के अंदर वहाँ पे कौन सा एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट है, ओके, वो सारी चीजें आपको मैं मार्क करके दे रहा हूँ। साथ साथ में वो हर एक एडजस्टमेंट का वहाँ पे क्या इफेक्ट जाएगा वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है ये, लेकिन उसका कोई टेंशन नहीं है। तो आप लोग वहाँ पे क्या कर लेना कि ये वीडियो देख देख के आप लोग वहाँ पे जो भी चीजें मैं यहाँ पे आपको मार्क करके दे रहा हूँ, कौन से क्वेश्चन में क्या चीजें इंपॉर्टेंट है वो सब आप वहाँ पे मार्क करके लेना। आप आपके नोटबुक के अंदर वहाँ पे एक ऐसा भी बना के रख सकते हो कि जैसे इलस्ट्रेशन नंबर वन ये है तो ये इलस्ट्रेशन में हमको सारंग सर ने ये एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट बोला हुआ है, ऐसे सारे चीजों को आप वहाँ पे लिख लेना। तो इसकी वजह से वहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों कि आप ये सारे एडजस्टमेंट भी बस एक बार अगर गो थ्रू कर लोगे तो as good as good as आपने वहाँ पे सारे जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करने जैसा ही वहाँ पे आपका हो जाएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो प्लीज ये वीडियो को अच्छे से देखना, बहुत ईमानदारी से सारी चीजें करना। मैं यहाँ पे आपको सब कुछ रेडीमेड करके दे रहा हूँ, एडजस्टमेंट भी डिस्कस कर रहा हूँ, तो मतलब एज गुड एज अपना सारा चैप्टर का रिवीजन भी यहाँ पे हो जाएगा। ऐसे मैं आप लोगों को हर एक चैप्टर का अलग अलग वीडियो वहाँ पे बना के दूंगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर यहाँ पे मैं आप सभी लोगों को जो भी आपका पहला वाला चैप्टर है introduction to partnership and partnership final accounts, ठीक है, तो ये वाले चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट चीजें हर एक क्वेश्चन की वो आपको मैं वहां पे लिख के दे रहा हूँ। तो अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो अभी देखो आप लोग क्या करो, सबसे पहले आप लोग आपका जो टेक्स्ट बुक है ना, ये अपना महाराष्ट्र गवर्नमेंट का, ठीक है, ये टेक्स्ट बुक को वहां पे प्लीज आप लोग आपके पास लेके रखना और वहां पे जो भी मैं पेज नंबर बोलूंगा तो वो पेज नंबर के ऊपर जो भी मैं आपको मार्क करके दूंगा वो मार्क कर लेना और इसका इफेक्ट भी वहां पे आप लोग लिख देना, ठीक है। चलो तो सुनो मेरी बात, तो आप लोग आ जाओ पेज नंबर टेन के ऊपर, थर्ड वाला क्वेश्चन। अभी देखो यार, जनरली ना जब भी हम लोगों को उन्होंने वहां पे पार्टनर के कैपिटल को मेंटेन करने के दो मेथड्स होते हैं, आपको पता है, पहला फिक्स कैपिटल मेथड, दूसरा फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड।
तो फिक्स कैपिटल मेथड में वहाँ पे हम लोगों को दो अकाउंट बनाने पड़ते हैं। पहला कौन सा? पार्टनर कैपिटल अकाउंट और दूसरा कौन सा? पार्टनर करंट अकाउंट, ठीक है। और जो भी अपन एडजस्टमेंट करेंगे वो पार्टनर करंट अकाउंट में करेंगे, और फ्लक्चुएटिंग में वहाँ पे सिर्फ आपका एक ही अकाउंट बनता है, दैट इज आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। और पार्टनर कैपिटल के बारे में मतलब कौन से मेथड से करना है, अगर ऐसे कुछ बोला नहीं रहेगा तो वहां पे हमको फ्लक्चुएटिंग कैपिटल से करना होता है, आपको पता है, ठीक है। तो अभी देखो यार दोस्तों, ये जो क्वेश्चंस आते हैं ना, इसमें इंपॉर्टेंट क्या होता है पता है क्या, कि कभी-कभी उन्होंने हम लोगों को वहाँ पे ड्राइंग्स दिया रहता है, ओके, कि पार्टनर ने ड्राइंग्स किया करके, बट ये जो ड्राइंग्स है ना, इसका वहाँ पे हम लोगों को उन्होंने डेट दिया हुआ नहीं रहता है, डेट ऑफ ड्राइंग नहीं दिया रहता है, ठीक है। तो बस इतना याद रखना कि अगर हमको क्वेश्चन में पार्टनर ने किए हुए ड्राइंग्स का अगर डेट दिया हुआ नहीं रहेगा तो वो केस में ये ड्राइंग्स के ऊपर का जो भी वहाँ पे आपका इंटरेस्ट रहेगा ये आपको वहाँ पे कैलकुलेट करना है फॉर सिक्स मंथ्स। बस इतना आप लोग याद रखना, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स अगर डेट ऑफ ड्राइंग नहीं दिया होगा तो कितने महीने का लेने का, छह महीने का लेने का, ठीक है। बस इतना आप लोग ये वाले क्वेश्चन में याद रखना, ओके। चलो अभी अपन क्या करते हैं दोस्तों, तो जो भी आपके final accounts के क्वेश्चन है ना, तो final accounts के क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जल्दी से। तो देखो आप लोगों का जो टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 24 है, मैं प्लीज ये अच्छे से आप लोग लिख लेना, ये बहुत मेहनत करके सारी चीजें अपन कर रहे हैं, इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा ट्रस्ट में, ठीक है। तो जल्दी से आ जाओ टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 24 के ऊपर दोस्तों। और 24 पे आने के बाद देखो जो पहले वाला इलस्ट्रेशन आपको दिख रहा है क्या, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे कुछ चीजें मैं आपको मार्क करके दे रहा हूँ, आप पहले वो सब चीजें मार्क करके लेना और फिर अपन इसको एडजस्टमेंट को डिस्कस भी कर लेंगे, ठीक है। सो देखो पहला जो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है क्या, तो ये टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट, इसको आप स्टार कर लो आप लोग, ओके, इसको स्टार कर लो। उसके साथ साथ यहाँ पे जो आपको एडवर्टाइजमेंट दिख रहा है इसको भी आप वहाँ पे स्टार कर लो, पहले स्टार कर लो फिर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद एडजस्टमेंट नंबर थ्री इंपॉर्टेंट करो, फोर इंपॉर्टेंट मार्क करो, यानी सिक्स इंपॉर्टेंट मार्क करो, ठीक है। ये क्वेश्चन के अंदर ये पांच चीजें इंपॉर्टेंट है, बाकी सब आसान है, ओके। अभी ध्यान दो सुनो मेरे, एक, एक काम करो, सिक्स्थ वाला एक कर लो आप, आउटस्टैंडिंग वेजेस वाला इफेक्ट, ठीक है। चलो अभी समझो मेरी बात को, मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ध्यान देना अच्छे से, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, तो सबसे पहले ना ये जो टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट वाला है, मैं आपको इस, इसको मैंने इंपॉर्टेंट क्यों मार्क किया पता है क्या, क्योंकि देखो ये जो टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है ना दोस्तों, तो ये जो इन्वेस्टमेंट है ना that is our hidden adjustment. ये अपना कौन सा एडजस्टमेंट है यहाँ पे मुझे बोलो, हिडन एडजस्टमेंट ये अपना है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी कैसे करना है देखो दोस्तों, ये जो भी टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट, इसका मतलब क्या कि जो भी आप लोगों ने बीस हजार रुपया वो इन्वेस्टमेंट में जमा किया या डाला, उसके ऊपर आपको दस टक्का ब्याज मिलना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग क्या करोगे पता है क्या, बीस हजार रुपया के ऊपर दस टक्का मतलब कितना आएगा आपका, दो हजार आएगा। कितना आएगा मुझे यहाँ पे बोलो दोस्तों, आपका दो हजार आएगा, ठीक है।
तो इसका आप वहां पे पहला इफेक्ट क्या दोगे, देखो ध्यान देना अच्छे से। तो इसका आप पहला इफेक्ट वहां पे दोगे दोस्तों, कहाँ पे मुझे बोलो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट में। ये जो भी 2000 का इंटरेस्ट है इसका पहला इफेक्ट आएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट में, लिख के रखो। एंड सेकंड आपका इफेक्ट आएगा इसका इन्वेस्टमेंट में आप लोग इसको ऐड करोगे। क्यों? क्योंकि अपन ऐसे एज्यूम करेंगे कि इसके ऊपर का जो इंटरेस्ट है मुझे मिला नहीं, मिलने वाला है। समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इसके दो इफेक्ट याद रखना, पी एंड एल के क्रेडिट में 2000 यानी बैलेंस शीट के एसेट में इन्वेस्टमेंट में ऐड करेंगे 2000, ठीक है। उसके आगे एडवर्टाइजमेंट पेड फॉर 9 मंथ्स उन्होंने दिया 4500, बराबर है क्या? ये एक इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है। देखो अभी देखो अपन नॉर्मली एडवर्टाइजमेंट कितने महीने का पे करना चाहिए था, 12 महीने का, लेकिन किया कितने महीने का, 9 महीने का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा फिर 4500 डिवाइडेड बाय 9 अगर मैं करूंगा तो मुझे एक महीने का मिल जाएगा, जो आएगा मेरा यहाँ पे कुछ 500 रुपया, बराबर है क्या। तो देखो ना, मैंने पे करना चाहिए था 12 महीने का, लेकिन पे किया मैंने नाइन महीने, नाइन मंथ्स का, मतलब यहाँ पे 3 महीने का जो एडवर्टाइजमेंट ये मेरा क्या है यहाँ पे मुझे बोलो आउटस्टैंडिंग है, 3 महीने का यहाँ पे क्या है मुझे बोलो आउटस्टैंडिंग है, ठीक है। तो आप लोग वहां पे क्या करोगे, एक महीने का 500 तो 3 महीने का 1500, तो आप यहाँ पे क्या करना 1500 रुपया जो भी है ना इसका पहला यहाँ पे आप इफेक्ट कर देना add to the P and L account, P and L में आप लोग इसको ऐड कर दोगे, ठीक है, करो ऐसा आप लोग, ठीक है। और सेकंड आप क्या करोगे दोस्तों, इसको लिखोगे बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, क्योंकि आपका पे करना बाकी है ना ये, इसलिए आप कहाँ पे लिखोगे, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में लिख दोगे, समझा क्या। जो भी 1500 आउटस्टैंडिंग था वो आप पहले एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर में ऐड कर दोगे, <clears throat> दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में <clears throat> लिख दोगे, क्लियर है। चलो बहुत अच्छा। अभी देखो तीसरा, ये आउटस्टैंडिंग वेजेस। अभी देखो यार आपको ये पता ही होगा शायद कि देखो ट्रायल बैलेंस में जो भी आइटम रहते हैं उसका एक ही इफेक्ट जाता है, ठीक है। तो आउटस्टैंडिंग वेजेस कहाँ पे सिर्फ कहाँ पे जाएगा बोलो, <clears throat> बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में जाएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसा गड़बड़ कर सकते हैं कि आउटस्टैंडिंग है मतलब वेजेस में ऐड करेंगे लाइबिलिटी में लिखेंगे, लेकिन वैसा नहीं है। अगर आपको ट्रायल बैलेंस में दिया है तो फिर एक ही इफेक्ट रहेगा। हाँ, अगर यही एडजस्टमेंट में दिया होता तो दो इफेक्ट रहते। पहला कौन सा, अपन ने वेजेस में ऐड किया होता, दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में लिख दिया होता। समझ में आया क्या पक्का, ठीक है, बहुत अच्छा है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे उन्होंने दिया bills receivable included dishonour of bill. अभी देखो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे गड़बड़ कर सकते हैं। देखो ये जो bills receivable included dishonour of bill है ना, तो इसका पहला इफेक्ट क्या आता है ध्यान देना, डिसऑनर ऑफ बिल मतलब आपका बिल्स रिसीवेबल कम हो जाएगा, ठीक है। तो पहला इफेक्ट आप यहाँ पे दोगे बिल्स रिसीवेबल में से माइनस, लिखो आप पे बिल्स रिसीवेबल में से माइनस आप कर दोगे दोस्तों। एंड सेकेंड आप इफेक्ट दोगे इसका डेटर्स में प्लस, ओके। जब भी अपना बिल डिसऑनर होता है दोस्तों तो अपन वहां पे एंट्री करते हैं Debtor account debit to bills receivable account, इसलिए आपके ये ऐसे वाले इफेक्ट वहां पे आ जाएंगे, ठीक है। आप लिख के रखो ये एडजस्टमेंट, बस एग्जाम के पहले आप लोग देख के जाना, दैट्स इट, ओके। आपको मैं प्रॉमिस करता हूं दोस्तों कि अगर ये सारे एडजस्टमेंट कर लोगे और दो क्वेश्चन भी सॉल्व करोगे ना अच्छे से, तो भी आपका पूरा सारा का सारा चैप्टर हो जाएगा, ठीक है। देखो हर एक क्वेश्चन में 90% चीजें सेम होती है, दस टक्का अलग है, तो क्यों ना अपन दस टक्का सारे क्वेश्चन के कर ले तो अपना हंड्रेड परसेंट कवर हो जाएगा। ये माइंडसेट से मैं सारी चीजें आपको करके दे रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या दिया है, अभी देखो ये मेरा थर्ड वाला हो गया, ठीक है। फोर्थ वाला, goods one thousand taken by Daya for personal use not entered in the, मतलब ये क्या हो गया दोस्तों आपका ड्रॉइंग्स हो गया, ठीक है। तो आप क्या करो, आप पे पहला जो इसका इफेक्ट है वो आप क्या करोगे, लिखोगे ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में। कुछ लोग परचेस में से भी माइनस करेंगे वो भी चलेगा, या ट्रेडिंग के क्रेडिट में लिख देना, ओके। एंड सेकंड आप लोग क्या कर देना, कैपिटल जो भी है ना उसमें से आप लोग माइनस कर देना, कैपिटल में से माइनस कर देना, समझा क्या। पहला ट्रेडिंग के क्रेडिट में या परचेस में से माइनस, और मतलब एंड सेकंड इफेक्ट कहाँ पे दोगे बोलो, कैपिटल में से माइनस, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखो, आ, अभी देखो दोस्तों वैसे है ना बैड डेट्स वगैरह का जो है ना, आप क्या कर सकते हो, ये जो पहला क्वेश्चन है ना इसके अंदर आप वहां पे जो बैलेंस शीट में आप डेटर्स निकालते क्या, बैलेंस शीट में डेटर्स, ठीक है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन में। यहाँ पे कैसे करना है हमेशा याद रखना है कि आपको मैं रूल लिख के देता हूँ वो कर लेना, ठीक है। सबसे पहले देखो दोस्तों आप लोगों को उन्होंने क्या दिया रहता है मुझे बोलो, डेटर्स दिया रहता है बैलेंस शीट के अंदर के, बराबर है क्या। आप क्या करोगे पता है क्या, पहले इसके अंदर आप सबसे पहले यहाँ पे क्या करोगे, ऐड करोगे अनरिकॉर्डेड सेल्स। बहुत बार ऐसे होता है कि अपन ने कोई सेल किया लेकिन रिकॉर्ड नहीं किया, तो वो आप पहले यहाँ पे ऐड करोगे, इतना किया आपने ऐड। फिर दूसरा आप लोग यहाँ पे क्या ऐड करोगे बोलो, आपका जो बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर वगैरह अगर दिया रहेगा क्वेश्चन में तो वो भी आपका यहाँ पे ऐड होता है। ये समझा आप लोगों को, दो चीजें ऐड करना याद रखना पक्का। ये होने के बाद फिर आप लोग क्या करोगे दोस्तों, आपको अगर मान लो उन्होंने कोई न्यू बैड डेट्स अगर दिया रहेगा, न्यू बैड डेट्स मतलब जो बैड डेट्स उन्होंने हमको एडजस्टमेंट में दिया वो करोगे आप, फिर बैड डेट्स को आप माइनस करोगे, समझा। फिर बैड डेट्स को माइनस करने के बाद जो आपके डेटर्स आएंगे, ओके, ये जो डेटर्स रहेंगे ना आप लोगों के, ये वाले बोल रहा हूं मैं, ये वाले डेटर्स के ऊपर आप प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट करोगे, समझा क्या। तो उसको अपन वहां पे आरडीडी बोलते हैं, तो आप किस पे करोगे, इस पे करोगे आप आरडीडी, समझा। फिर आरडीडी को माइनस करने के बाद जो भी आपके डेटर्स आएंगे, ये डेटर्स के ऊपर वहां पे आपको और एक एडजस्टमेंट रह सकता है, डिस्काउंट ऑन डेटर्स, क्या, provision for discount on debtors. तो फिर आप कौन सा करोगे, provision for discount on debtors करोगे। समझ में आ रहा है क्या आप लोगों को? आप चाहिए तो वीडियो पॉज करके क्या कर लें दोस्तों, ये सारी चीजें आप वहां पे लिख देना, ओके। और ये जो भी फिगर आएगा ये आपका जाएगा बैलेंस शीट के एसेट में। समझ में आ रहा है क्या मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ठीक है।
देखो ये क्वेश्चन के अंदर है ना आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेगी। सिक्स्थ वाला एडजस्टमेंट वही था, गुड्स छह हजार sold but no entry was passed. तो इसका पहला इफेक्ट आपका क्या जाएगा, ऐड इनटू द सेल्स। और जब भी ऐसा रहता है ना तो अपन ऐसा एज्यूम करते हैं कि ये हमारे जो भी सेल्स रहेंगे ये हमारे वहां पे क्रेडिट सेल रहेंगे। समझ में आया क्या? और दूसरा कहाँ पे लिखेंगे बोलो, डेटर्स में भी अपन इसको ऐड कर देंगे, समझा? सेल्स में ऐड और डेटर्स में ऐड कर देंगे। क्लियर है क्या? तो ये जो चीज है ना दोस्तों ये आप वहां पे पक्का लिख लेना, और इस तरीके से वहां पे आपके जो डेटर्स का फिगर वगैरह फाइंड आउट करने का रहता है वो आप इस तरीके से वहां पे कर लेना। क्लियर है बोलो? ध्यान में आ रहा है पक्का? वीडियो को पॉज करना और ये सारी चीजें वहां पे लिख के फिर आगे वीडियो को वापस कंटिन्यू करना, ठीक है। चलो अभी देखो नेक्स्ट उन्होंने वहां पे हमको क्या दिया दोस्तों, यस, तो ये जो क्वेश्चन था इसके अंदर यही एडजस्टमेंट अपनी सारी इंपॉर्टेंट थी। जो जो इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आप लोगों को बोल दिया, या आप ये, ये क्वेश्चन में वहां पे और एक चीज कंसीडर कर सकते हो, कौन सा, फिफ्थ वाला, ठीक है। इसमें क्या है, बैड डेट्स यानी आरडीडी का उन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, आ, एक बात हमेशा याद रखना, जब भी आपको उन्होंने बैड डेट्स और आरडीडी दिया हुआ रहता है ना, तो एक, एक बात चलो मैं आपको बोल देता हूँ ये क्वेश्चन में, ठीक है। अभी देखो अगर आप यहाँ पे अच्छे से देखोगे तो वहां पे आपको ध्यान में आएगा कि उन्होंने क्वेश्चन के अंदर हम लोगों को यहाँ पे ऑलरेडी एक बैड डेट्स दिया हुआ है, दिख रहा है आप लोगों को ट्रायल बैलेंस में ऑलरेडी बैड डेट्स दिया है, साथ साथ में यहाँ पे उन्होंने हमको ट्रायल बैलेंस में एक आरडीडी भी दिया हुआ है, दिख रहा है क्या आपको, यस और नो। अभी एक बात हमेशा याद रखना, ट्रायल बैलेंस के अंदर जो भी बैड डेट्स या आरडीडी होते हैं ना उसका हमेशा एक ही इफेक्ट जाता है, एक ही इफेक्ट जाएगा, समझा। यानी एडजस्टमेंट के अंदर जो भी बैड डेट्स या आरडीडी दिए रहते हैं उसके दो इफेक्ट जाएंगे, ये रूल हम समझा पक्का आप लोगों को, ठीक है। अभी देखो अपन ऐसे बोलेंगे, ट्रायल बैलेंस के अंदर जो भी बैड डेट्स या आरडीडी रहेंगे ना इसको अपन वहां पे बोलेंगे ओल्ड वाली चीज है, कौन सी बोलेंगे, ओल्ड वाली चीज है, समझा। और जो नीचे रहेगा नीचे एडजस्टमेंट में इसको अपन वहां पे क्या बोलेंगे, न्यू वाली चीजें बोलेंगे। बोलो समझ में आ रहा है क्या पक्का, ठीक है। अभी देखो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो उन्होंने क्या बोला है, गुड्स, uh, राइट ऑफ 1800 एज बैड डेट्स, मतलब ये न्यू बैड डेट्स है। तो ये को आप लोगों को जब भी आप डेटर्स में से माइनस करते हो ना तो वहां पे आप सिर्फ न्यू बैड डेट्स ही माइनस करोगे। मतलब ये जो भी तुम्हारे हैं ना ट्रायल बैलेंस वाले बैड डेट्स यानी आरडीडी, ये तुम्हारा सिर्फ जाएगा कहाँ पे, जैसे ये जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में और ये जाएगा profit and loss account debit में से माइनस, ओके। ये क्या है मैं आपको सब बताऊंगा, टेंशन मत लो। तो इसका एक ही इफेक्ट जाएगा, ये वाले बैड डेट्स और ये वाले आरडीडी को डेटर में एडजस्ट मत करना, ये ऑलरेडी एडजस्टेड होता है, समझ में आया क्या। बट नीचे वाले जो रहते हैं ना, नीचे वाले, वहां पे आप डेटर्स में से भी माइनस करोगे और पी एंड एल में ऐड भी करोगे। वो कैसे करना है ध्यान दो।
तो अभी देखो आप लोगों को जब भी उन्होंने ट्रायल बैलेंस में भी बैड डेट्स दिया है, नीचे भी दिया है, ठीक है, तो वो केस में वहां पे आप लोग क्या कर देना दोस्तों, तो सबसे पहले आप लोग चले जाना आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। मान लो ये आपका कौन सा अकाउंट है, मुझे बोलो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ठीक है। वहां पे आप लोग लिखते टाइम क्या लिखना, पहले टू बैड डेट्स ऐसे वहां पे आप लोग लिख देना टू बैड डेट्स करके लिखा आप लोगों ने ऐसा, वहां पे लिखना है पी एंड एल के डेबिट में, ओके। फिर यहाँ पे आपको लिखना है पहले ओल्ड बैड डेट्स, क्या लिखना है बोलो, ओल्ड बैड डेट्स, प्लस यहाँ पे आपको लिखना है न्यू बैड डेट्स, ये आप याद कर लेना चाहिए। तो old bad debts plus new bad debts, ठीक है, प्लस क्या बोले यहाँ पे न्यू आरडीडी, ओके, यानी माइनस कौन सा, ओल्ड आरडीडी। समझ में आ रहा है क्या? अभी ये जो भी ओल्ड यानी ओल्ड वाली चीज है ना, ये आपको कहाँ पे मिलेगी, ट्रायल बैलेंस से मिलेगी, ओके। जो आपको मैंने बोला था ना देखो कि आपको ये जो बैड डेट्स दिख रहा है क्या, that is your old bad debts, तो ये कितना है वन थाउजेंड, यानी आरडीडी कितना था ओल्ड तुम्हारा, मान लो ये अठारह सौ था, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, ओल्ड बैड डेट्स लिखूंगा वन थाउजेंड, ओल्ड आरडीडी माइनस करने का है, देखो यहाँ पे माइनस है ना, तो माइनस करने का ऐसा, समझा क्या। और जो नीचे तुमको दिया था उन्होंने कौन सा वाला, ये वाला, ये दिख रहा है न्यू बैड डेट्स कितना है अठारह सौ, यानी आरडीडी निकालना पड़ेगा, वो आप निकाल देना, ठीक है। तो यहाँ पे अठारह सौ यानी ये मान लो जो भी फिगर आएगा, मैं आपको बस समझा रहा हूँ, सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये फिगर अगर तुम्हारा पॉजिटिव आता है तो यहाँ पे लिखो, पॉजिटिव अगर आया तो यहाँ पे लिखो, अगर निगेटिव आया, माइनस में आया तो यहाँ पे क्रेडिट में पॉजिटिव फिगर में लिख देना, समझा क्या। अगर ये करने के बाद आंसर अगर प्लस में आ रहा है तो यहाँ पे लिखो, माइनस में आ रहा है तो राइट में लिखो, सिर्फ माइनस करके मत लिखना, समझा, क्लियर है क्या मुझे बताओ, ठीक है। तो यस, ये जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आप इसको बोर्ड के पहले जरूर सॉल्व करके जाना, मैं वापस बोल रहा हूँ, ध्यान में आया क्या, क्यों? क्योंकि आप देखोगे तो इसके अंदर हमारे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन को आप लोग वहां पे <clears throat> क्या करोगे मुझे बताओ, इंपॉर्टेंट वहां पे आप लोग मार्क करके इसको रख देना। समझ में आया कि मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ठीक है ना। चलो अभी देखो नेक्स्ट हम लोगों को क्या करना है, ध्यान देना दोस्तों। पहला क्वेश्चन अपना हो गया, इसके अंदर इतनी चीजें और कुछ नहीं है, ठीक है। चलो सेकंड वाले क्वेश्चन पे आप लोग जल्दी से वहां पे आ जाओ दोस्तों, सेकंड वाले क्वेश्चन पे आ जाओ, पेज नंबर 27 है, ठीक है। अभी देखो इसके अंदर है ना, अगर आप देखोगे वहां पे तो उन्होंने आप लोगों को यहाँ पे ड्राइंग्स दिया हुआ है। क्या दिया है मुझे यहाँ पे बोलो, ड्राइंग्स दिया है, ठीक है। अभी देखो पिछले क्वेश्चन में अपन ने ड्राइंग्स के दो इफेक्ट दिए थे, पहला ट्रेडिंग अकाउंट के राइट साइड में लिखा था और दूसरा अपन ने कैपिटल में से माइनस किया था। लेकिन अगर आपको ड्राइंग्स उन्होंने देते टाइम अगर कहाँ पे दिए, ट्रायल बैलेंस के अंदर दिए, तो इसका एक ही इफेक्ट रहेगा, मतलब आप इसको ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में मत लिखना, वो तभी लिखने का जब एडजस्टमेंट में वगैरह रहेगा, समझा क्या। तो ये सिर्फ कहाँ पे जाएगा आपका, कैपिटल में से माइनस होगा। बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करते हैं दोस्तों, इसलिए मुझे लगा ये इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने आपको ये बता दिया, ठीक है। तो यस, ये क्वेश्चन के अंदर आप लोगों का बस ये जो एक पॉइंट था वही आप लोगों को इंपॉर्टेंट है। साथ साथ में एडवांस गिवन टू शाहरुख, ये जो है ये बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है। जब भी अपन किसी को भी एडवांस देते हैं दोस्तों तो वो अपना क्या हो जाता है, बोले एसेट, तो ये आपका जाएगा बैलेंस शीट के एसेट में, लिख के रखना, बैलेंस शीट के एसेट में जाएगा, ठीक है।
और मैक्सिमम लोगों का ये कमीशन के ऊपर भी गड़बड़ होता है। अभी याद रखना, अगर कमीशन डेबिट में रहेगा तो आपका एक्सपेंस है, यानी कमीशन अगर क्रेडिट में रहेगा तो आपका इनकम है। ओके, एक सिंपल बात बोलूं क्या, हमेशा याद रखो, आपको ट्रायल बैलेंस के डेबिट में जो भी चीजें दी है ना, एक तो वो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में जाएगा या प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में जाएगा या बैलेंस शीट के एसेट में जाएगा, तो क्रेडिट में लिखने का कोई संबंध ही नहीं आता है, समझा क्या। और अगर क्रेडिट बैलेंस अगर दिया रहेगा तो कहाँ पे जाएगा, ट्रेडिंग के क्रेडिट में या प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में या बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। याद रखना ये सारी चीजें, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखना, मैं वापस बोल रहा हूँ, ठीक है ना। ओके, अभी देखो नेक्स्ट अपन जाएंगे, देखो तो सेकंड क्वेश्चन में बस इतना ही है दोस्तों। यहाँ पे एक बैड डेट्स का चीज है जो अपन ने ऑलरेडी पहले इसमें यहाँ पे डिस्कस कर लिया है, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, salaries paid in advance to staff 2000, ठीक है। तो देखो ये तुम लोगों को पता होगा कि अपन कोई भी एक्सपेंडिचर अगर किसी को एडवांस में देते, ओके, तो पहला इसका इफेक्ट क्या आता है मुझे बोलो, एक्सपेंडिचर में से माइनस करेंगे तो लेस फ्रॉम सैलरी, और दूसरा क्या करेंगे बोलो, बैलेंस शीट के एसेट में लिख देंगे, बस याद रखना है, ठीक है। चलो अभी जाते हैं अपन नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के ऊपर दोस्तों, दैट इज थर्ड वाला क्वेश्चन। समझ में आ रहा है ना अपन क्या कर रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट है बस उसको मार्क करके दे रहा हूँ। दो तीन क्वेश्चन आप आपके प्रैक्टिस के लिए पूरा करना रैंडमली कोई भी, लेकिन हर एक क्वेश्चन एग्जाम के पहले दिन सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है, सारा कवर भी होना चाहिए, तो ऐसे पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। अभी देखो रुचा एंड जूली, ये कैपिटल रेशियो है, ठीक है। तो अभी एक काम करना आप लोग, ये कैपिटल रेशियो जो है ना ये इंपॉर्टेंट मार्क करना, क्योंकि ये कंसेप्ट एक नया है ये क्वेश्चन के अंदर। अभी देखो जब भी आप लोगों को ऐसा रहेगा ना कि कैपिटल रेशियो, तो देखो क्या होता है, हम लोग जब भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में से नेट प्रॉफिट या नेट लॉस निकालते तो हम लोगों को ये नेट प्रॉफिट और नेट लॉस पार्टनर को आप डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है in the profit sharing ratio, बराबर है क्या। लेकिन यहाँ पे वो क्या बोल रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस वो कैपिटल रेशियो में कर रहे हैं, कोई बात नहीं। तो देखो क्या करेंगे, उनका कैपिटल कितना है, 80 यानी 40 है ना, मतलब इनका पीएसआर आएगा टू इज टू वन, ये बस याद रखना आप लोग, ठीक है। इस तरीके से ये निकाला जाता है, ओके। अभी देखो नेक्स्ट, ये क्वेश्चन के अंदर थर्ड में है ना, ये आपको एडवर्टाइजमेंट 2 ईयर दिख रहा है कि ये आप स्टार कर देना, इंपॉर्टेंट है। अभी देखो ये है ना आप लोगों का हिडन एडजस्टमेंट है, कैसे देखो, अभी अगर आप देखोगे ना दोस्तों तो यहाँ पे ना ये एडवर्टाइजमेंट वगैरह आप लोगों को दिख रहा है क्या, ठीक है। तो ये एडवर्टाइजमेंट वगैरह में ना यहाँ पे आप लोगों को ध्यान में आएगा कि उन्होंने एडवर्टाइजमेंट हमको देते टाइम यहाँ पे 2 साल का दिया है, लेकिन ये चाहिए एक ही साल का। तो आप लोग क्या करोगे पता है कि ये जो 4000 है ना, ये 4000 में से करंट ईयर का सिर्फ दो ही हजार होगा, यानी 2000 अपन ने एडवांस में पे किया, समझा। तो इसका वहां पे आप लोग इफेक्ट क्या करोगे, तो एडवर्टाइजमेंट में से प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में आप ये लिखते हो, बराबर ना। तो वहां पे आप सिर्फ लिखते टाइम दो ही हजार लिखोगे, क्योंकि 4000 में से करंट ईयर का दो ही हजार है, यानी बाकी का जो 2000 है ना आप कहाँ पे लिखोगे दोस्तों, बैलेंस शीट के एसेट में लिखोगे एज अ प्रीपेड एक्सपेंडिचर करके, पहला पॉइंट, ठीक है। फिर यही क्वेश्चन के अंदर आप लोगों का ट्रेड एक्सपेंस यानी ये जनरल एक्सपेंस दिख रहा है कि ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान देना। अभी देखो इतना याद रखो दोस्तों कि अगर क्वेश्चन के अंदर उन्होंने आप लोगों को आइदर ट्रेड एक्सपेंस उसके साथ साथ मान लो फॉर एग्जांपल जैसे मैं वहां पे बोलता हूँ सन्ड्री एक्सपेंस, ओके, या अपन ऐसे बोल सकते, सुनो आपको उन्होंने क्वेश्चन के अंदर अगर यहाँ पे मान लो ट्रेड एक्सपेंस दिया है, ठीक है, और साथ साथ में अगर जनरल एक्सपेंस दिया, अगर ऐसा समझा क्या, जनरल एक्सपेंस की जगह आप कभी कभी मिसलेनियस भी बोल सकते, कभी कभी सन्ड्री भी बोल सकते। तो अगर ऐसा दोनों रहेगा तो वो केस में तुम्हारा ट्रेड एक्सपेंस जाएगा <clears throat> ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में, कहां पे जाएगा, ट्रेडिंग के डेबिट में जाएगा, और जनरल एक्सपेंस कहां पे जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में जाएगा, समझा। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन के अंदर उन्होंने सिर्फ आपको ट्रेड एक्सपेंस दिया है, इसमें से अगर आपको कुछ भी उन्होंने दिया हुआ नहीं रहता था, आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं, तो वो केस में ट्रेड एक्सपेंस ट्रेडिंग के डेबिट में नहीं गया होता, ये गया होता तुम्हारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। बोलो समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, याद रखना ये इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो आप इसमें भी ये इंपॉर्टेंट मार्क करके रखना। इसके साथ साथ देखो ये कोल गैस यानी फ्यूल यहाँ पे भी स्टार करना, ये कहाँ पे जाएगा आपका ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बच्चे गड़बड़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यस, तीसरे क्वेश्चन में आप लोगों के यहाँ तक की सारी चीजें थी। अभी और एक बात बोल रहा हूँ, ध्यान देना, एडजस्टमेंट में आ जाओ तीसरे क्वेश्चन के, ओके। ये पहला वाला एडजस्टमेंट मार्क करना, इसके साथ साथ वहां पे आप लोगों का सिक्स वाला एडजस्टमेंट भी आप मार्क करना, ठीक है। अभी देखो पहले एडजस्टमेंट में क्या लगता दोस्तों, तो क्लोजिंग स्टॉक के दो अमाउंट दिए उसने, ज्यादा टेंशन नहीं लेने का बात समझ लो। अगर उन्होंने वहां पे क्लोजिंग स्टॉक के आपको दो अमाउंट दिया है, ओके, तो पहला इसका इफेक्ट कहाँ पे या क्या करने का, दोनों में से जो छोटा फिगर है, ओके, दोनों में से छोटा कौन सा है, बोले 88, तो ये आप लिखोगे ट्रेडिंग के क्रेडिट में भी और दूसरा बैलेंस शीट के एसेट में भी। बोलो समझा क्या नहीं समझा, क्लियर है इतना। अभी देखो इसके साथ साथ मैं आपको और एक बात पूछता हूँ, ठीक है, अच्छे से ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो अगर आपको क्लोजिंग स्टॉक जो भी है, अगर ये आप लोगों को उन्होंने ट्रायल बैलेंस में दिया होगा ना, ये याद रखना बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक अगर उन्होंने यहाँ पे दिया होगा आपको ट्रायल बैलेंस में, तो इसका सिर्फ एक ही इफेक्ट जाएगा जो कहाँ पे बैलेंस शीट के एसेट में लिखेंगे, समझा, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में नहीं जाएगा। क्लियर है क्या मुझे बताओ इतना, ठीक है। यस, तो याद रहेगा ना पक्का, अगर आपको क्लोजिंग स्टॉक उन्होंने सिर्फ ट्रायल बैलेंस में दिया होगा, यहाँ पे दिया हुआ अगर रहेगा, ओके, तो वो ट्रेडिंग अकाउंट में नहीं जाएगा, वो सिर्फ बैलेंस शीट के एसेट में एक ही इफेक्ट जाएगा, ठीक है। बट अगर एडजस्टमेंट में रहेगा तो इसके दो इफेक्ट याद रखना, ओके। चलो अभी देखो नेक्स्ट उन्होंने क्या दिया हम लोगों को दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट है, आउट ऑफ 6000 गुड्स, मतलब अपन ने कोई गुड्स क्रेडिट पे परचेस किया था, ओके, आप समझ रहे हो मेरी बात, बट इसका अपन ने वहां पे कोई भी एंट्री नहीं किया। अगर ऐसा रहेगा तो क्रेडिट परचेस का क्या करने का, तो पहला आप ऐड करोगे परचेसेस में, पहले आप परचेसेस में ऐड करोगे और दू-, दूसरा आप वहां पे लिखोगे कहाँ पे बोलो क्रेडिटर्स में ऐड, दूसरा कहाँ पे ऐड करोगे दोस्तों आप लोग क्रेडिटर्स में भी ऐड कर दोगे, याद रखना ये बात पक्का। पहला कहाँ पे ऐड करने का, परचेस में, दूसरा क्रेडिटर्स में ऐड कर दोगे, ठीक है। तो यस, ये क्वेश्चन में इतना ही था। एक बार अगर डेप्रिसिएशन वगैरह का अपन अगर जनरल बात करें तो डेप्रिसिएशन के दो इफेक्ट आते हैं, पहला कहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखते हैं, दूसरा वो एसेट्स में से अपन वहां पे माइनस कर देते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया कि मुझे बताओ दोस्तों पक्का?
वेरी गुड। अभी देखो यार इसके साथ साथ है ना मुझे आपको सिखाते सिखाते एक पॉइंट वहां पे याद आ गया, क्या ध्यान देना। देखो अभी ना जो भी पार्टनर वहां पे ड्राइंग्स करते हैं बराबर, तो ये पार्टनर के ड्राइंग्स है ना दोस्तों, ये जनरली वहां पे दो चीजों में हो सकते हैं। पहला एक तो कैश में कर रहा है, दूसरा वो गुड्स का कर रहा है, ठीक है। अगर आपको उन्होंने ड्राइंग्स अगर एडजस्टमेंट में दिया है तब की बात कर रहा हूं मैं, अगर कैश में किया होगा तो पहला क्या करोगे, कैश में से माइनस यानी कैपिटल में से माइनस, समझा क्या मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। यानी गुड्स में क्या रहेगा तो ट्रेडिंग के क्रेडिट में और कैपिटल में से माइनस। बस मुझे लगा कि ये इंपॉर्टेंट इसलिए मैंने आपको डिस्कस कर दिया, ठीक है। ये बस याद रखना कैश यानी गुड्स वाला, अगर कैश में किया तो ट्रेडिंग क्रेडिट में लिखना मतलब बेवकूफी हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। चलो तो थर्ड क्वेश्चन में यही इंपॉर्टेंट था दोस्तों सारी चीजें। अभी फोर्थ में आ जाओ जल्दी से, मैंने सारी चीजें कवर की है दोस्तों, तो टेंशन मत लेना। जो भी मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ आप उसके ऊपर एक लाख तक का भरोसा रख के काम कर सकते हो, ठीक है। अभी नेक्स्ट वैसा ही देखो, ये क्वेश्चन में एडवर्टाइजमेंट तीन साल का दिया है तीस हजार, तो क्या करने का, पी एंड एल के डेबिट में सिर्फ करंट ईयर का जाता है दैट इज दस हजार, समझा क्या, तीन साल का तीस हजार तो एक साल का दस हजार, यानी बाकी का बैलेंस शीट के एसेट में चले जाएगा बीस हजार, इसको मार्क कर देना, ठीक है। दूसरा interest received on fix deposit ये अलग आइटम था, ये आपका इनकम होगा इसलिए पी एंड एल के क्रेडिट में जाएगा, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखो अगर मैं बात करूं आप लोगों के साथ तो ये जो फिफ्थ वाला एडजस्टमेंट इसको आप स्टार कर देना दोस्तों, वहां पे इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान देना। अभी वो क्या बोल रहा है, गुड्स आठ हजार डिस्ट्रॉयड बाय फायर, तो याद रखो जितने के भी गुड्स तुम्हारे बर्बाद हुए ना उसका पहला इफेक्ट जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में आठ हजार, क्योंकि आठ हजार के मेरे गुड्स वहां पे जा चुके हैं, समझा। दूसरा उसके बदले में इंश्योरेंस कंपनी मुझे सिर्फ कितना देने वाला है, छह हजार, तो दिया है क्या देने वाला है, देने वाला है, तो देने वाला है मतलब बैलेंस शीट के एसेट में वहां पे लिखना आप लोग कितना बोलो दो हजार, क्योंकि ये पैसा आपको मिलने वाला है, मिला नहीं अभी तक, ठीक है। और तीसरा क्या होगा पता है क्या, आठ हजार के जगह पे ए माई मिस्टेक है, बैलेंस शीट के एसेट में आपका छह हजार जाएगा, मैंने कुछ बोलने के इसमें गलत लिख दिया। ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में आठ हजार, बैलेंस शीट के एसेट में छह हजार, क्योंकि उतना मिलने वाला है, दो हजार का नुकसान हुआ आप लोगों का, यस और नो। तो आप लिखोगे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में कितना बोलो दो हजार। समझा क्या नहीं समझा मुझे बताओ, ध्यान में आ रहा है पक्का ये सारी चीजें आप लोगों को। ट्रेडिंग के क्रेडिट में आठ हजार, बैलेंस शीट के एसेट में छह हजार, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में दो हजार, ठीक है। चलो तो ये क्वेश्चन में अपना फोर्थ में इतना ही इंपॉर्टेंट था दोस्तों, फटाफट चलो आगे नेक्स्ट। अभी देखो आगे फिफ्थ वाला क्वेश्चन आपको उन्होंने क्या दिया है, ध्यान देना। अभी देखो यहाँ पे उन्होंने आपको करंट अकाउंट दिया है, तो आप लोग यहाँ पे जब भी आपको करंट अकाउंट रहता है तो वो केस में आप वहां पे क्या करोगे दोस्तों, अलग से वहां पे करंट अकाउंट बनाओगे वर्किंग नोट के अंदर। और देखो करंट अकाउंट का राम का क्रेडिट बैलेंस है यानी इसका डेबिट बैलेंस है, तो चलता है ऐसा, ठीक है। क्रेडिट वाला balance by balance brought down, debit वाला टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। और जब भी आप आपका ने-, नेट प्रॉफिट वगैरह आएगा, ओके, तो आप नॉर्मली क्या करते हो देखो कि जैसे मान लो आपका ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, बराबर है क्या, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में से आपको यहाँ पे जो भी नेट प्रॉफिट मिलता है, सही है ना, तो ये नेट प्रॉफिट को आप क्या करोगे मुझे बोलो, नॉर्मली आप कैपिटल अकाउंट को करते थे, <clears throat> लेकिन यहाँ पे आपका किधर जाएगा बोलो, पार्टनर के करंट अकाउंट में जाएगा। याद रखना, गड़बड़ मत करना, ठीक है। जो भी ड्राइंग की चीजें, interest on capital, interest on drawing, ये जो भी सारी चीजें, बराबर है क्या, salary to partner, commission to partner, ये सब आप करंट अकाउंट में से इसका इफेक्ट वहां पे दे दोगे, ठीक है। कैपिटल अकाउंट में नहीं जाएगा, कैपिटल अकाउंट का जो बैलेंस है वो पहले जितना था उतना ही आखिरी में भी रहेगा, ओके। उसके साथ साथ देखो ये क्वेश्चन के अंदर है ना, आप लोगों को ये ट्वेल्व परसेंट गवर्नमेंट बॉन्ड वाला जो चीज है इसको आप इंपॉर्टेंट मार्क करके रखना, करंट अकाउंट इंपॉर्टेंट कर देना। अभी देखो यहाँ पे क्या होगा, ट्वेल्व परसेंट बॉन्ड सुनो, यहाँ पे क्या हुआ, हमने पंद्रह हजार रुपया का बॉन्ड लिया, कब लिया, एक जनवरी उन्नीस को लिया पंद्रह हजार का। उसके ऊपर हम लोगों को कितना इंटरेस्ट मिलेगा, बारह टक्का। लेकिन अगर हमने इन्वेस्ट किया एक जनवरी को, तो एक जनवरी से मार्च कितना, सिर्फ तीन महीना होता है, तो पंद्रह हजार का बारह टक्का कितना आएगा, मान लो अठारह सौ आ रहा है, ठीक है। मान लो नाइन्टी नाइन परसेंट तो सही होगा, अगर कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक होगा तो उसको इग्नोर करो। मान लो ये पंद्रह हजार के ऊपर बारह टक्का अठारह सौ पूरे साल का है, लेकिन मुझे, मैंने इन्वेस्ट किया एक जनवरी को, तो मेरा तीन महीने का ये साल का बनता है, तो मैं क्या करूंगा, इंटू थ्री अपॉइंट ट्वेल्व करूंगा, ठीक है। और मान लो फॉर एग्जाम्पल इसका आंसर आएगा साढ़े चार सौ रुपया, समझा क्या। तो इसके मैं वहां पे दो इफेक्ट दूंगा, पहला किधर प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में, दूसरा बैलेंस शीट के एसेट में। ये हिडन एडजस्टमेंट बोलते हैं इसको, यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे गड़बड़ करते हैं, इसलिए आप लोग ये सारी चीजों को याद रखना। ये जो है ये आपका कहाँ पे जाएगा, बैलेंस शीट के एसेट में चले जाएगा, समझा क्या पक्का कैसे करना है, ठीक है। अभी देखो इसके साथ साथ है ना, यही क्वेश्चन के अंदर वहां पे आप लोगों को देखो ये दिखेगा, Ram is allowed a salary, Krishna is allowed a commission on the net sales. Net sales मतलब क्या, sales minus sales return, sales minus sales return करने के बाद जो भी रहेगा ना दैट इज नेट सेल, यानी उसका तीन टक्का, बराबर है क्या। अभी जब भी अपन पार्टनर को सैलरी दे रहे हैं या कमीशन दे रहे हैं तो इसके दो इफेक्ट आएंगे। पहला क्या जाएगा बोलो, पहला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में, क्योंकि अपन बिजनेस दे रहे हैं मतलब हमारा खर्चा है, इसलिए पी एंड एल के डेबिट में, ओके। एंड सेकंड क्या करेंगे दोस्तों, तो करंट अकाउंट के क्रेडिट में लिखेंगे, यहाँ पे कैपिटल अकाउंट में नहीं आएगा, बात समझो, क्योंकि यहाँ पे अपने को पार्टनर करंट अकाउंट उन्होंने बोला हुआ था। समझ में आया पक्का? आई होप आपको ये क्लियर होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट मार्क करके रखना। आगे देखो प्रीपेड इंश्योरेंस, ठीक है। तो कोई भी एक्सपेंडिचर अगर अपन एडवांस में देते आपको पता है वैसे, पहला क्या करोगे, एक्सपेंस में से माइनस करोगे, और दूसरा क्या करोगे बोलो, बैलेंस शीट के एसेट में लिख दोगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन के अंदर दोस्तों आपका एडजस्टमेंट नंबर सेकंड जो था वो मोस्ट इंपॉर्टेंट था, साथ साथ में गवर्नमेंट बॉन्ड इंपॉर्टेंट था, करंट अकाउंट का यहाँ पे चीज जो था वो इंपॉर्टेंट था, ठीक है। ये एक बार अच्छे से आप लोग देख लेना, ओके। चलो इसके बाद अपन जाएंगे दोस्तों नेक्स्ट वाले इसके ऊपर, दैट इज सिक्स्थ वाला जो अपना क्वेश्चन है उसके ऊपर, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे उन्होंने आप लोगों को दिया इंश्योरेंस नाइन मंथ्स, ये इंपॉर्टेंट है। तो अपने ने पे करना चाहिए था बारह महीने का, लेकिन हुआ नाइन मंथ्स का, तो तीन हजार अभी भी अपना क्या है बोला आउटस्टैंडिंग, क्योंकि नौ हजार नौ महीने के लिए, तो तीन महीने का तीन हजार, ओके। तो ये जो तीन हजार है इसका पहला इफेक्ट क्या जाएगा बोलो, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में आप इसको ऐड करोगे, एंड सेकंड आप कहाँ पे लिखोगे बोलो, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में इसको लिख दोगे। इतना मार्क करके रखना, ओके।
उसके आगे देखो, अगर अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो प्रीपेड रेंट का वो आपको आ जाएगा। इतना याद रखो दोस्तों कि <clears throat> यहाँ पे देखो ट्रायल बैलेंस में दिया मतलब एक ही इफेक्ट जाएगा, तो प्रीपेड रेंट मतलब बैलेंस शीट के एसेट में जाएगा, समझा। हाँ, अगर यही तुम्हारा एडजस्टमेंट में होता ना तो अपन इसके दो इफेक्ट दिए रहते। पहला कौन सा, रेंट में से माइनस किया रहता यानी बैलेंस शीट के एसेट में दिया रहता, बट ट्रायल बैलेंस में दी हुई चीजों का एक ही इफेक्ट, इसलिए बैलेंस शीट के एसेट में चले जाएगा। ओके चलो <clears throat> अभी देखो नेक्स्ट उन्होंने क्या दिया है हमको, वैसे ही आउटस्टैंडिंग वेजेस बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में एक ही इफेक्ट जाएगा, दो इफेक्ट नहीं जाए क्योंकि ट्रायल बैलेंस में दिया। अगर नीचे रहता एडजस्टमेंट में तो पहला क्या क्या रहता, वेजेस में ऐड आनी बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, ठीक है। नेक्स्ट अब एक काम करना आप लोग इसमें, ये सिक्स्थ वाले में और क्या इंपॉर्टेंट है देखो, तो यस ये तो अपन ने डिस्कस कर लिया वैसे, गुड्स पांच हजार अगर डिस्ट्रॉय हो गए तो ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में पांच हजार जाएगा, इंश्योरेंस कंपनी दो हजार देने वाली है मतलब बैलेंस शीट के एसेट में दो हजार जाएगा, यानी पांच हजार में से सिर्फ दो हजार मिल रहा मतलब तीन हजार का लॉस, तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में आपका तीन हजार वहां पे चले जाएगा। बोलो समझा क्या नहीं समझा दोस्तों? तो जो भी चीजें मैं आपको बोल रहा हूँ पक्का कर रहे हो ना आप लोग, कमेंट में मुझे वैसे बताना क्योंकि जेन्युइनली बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखो उन्होंने क्या बोला है हम लोगों को यहाँ पे, उसके आगे सेवेंथ वाला देखो, चलो जल्दी से फटाक करके। तो सेवेंथ में देखो यहाँ पे फंड दिया है, प्रोविडेंट फंड, तो फंड मतलब लाइबिलिटी, हमेशा याद रखना बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में मार्क करके रखना। आगे देखो यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा commission pre received, commission pre received, तो कोई भी इनकम जब अपने को एडवांस में मिलता है तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में एक ही इफेक्ट जाएगा। ओके, इसके साथ साथ ये क्वेश्चन के अंदर देखो आप लोगों को ये मशीनरी का एक मुझे इंपॉर्टेंट लगा, ध्यान दो। वो क्या कर रहा है यहाँ पे, टोटल मशीनरी अपनी पच्चीस हजार है, ठीक है, उसमें से दस हजार का उसने एक अक्टूबर को लिया। अभी क्यों इंपॉर्टेंट है ध्यान देना। मुझे एक बात बोलो, मशीनरी के ऊपर वहां पे अपन डेप्रिसिएशन को करेंगे क्या नहीं करेंगे दोस्तों? हंड्रेड परसेंट करेंगे, बराबर है ना। तो आप लोग क्या करोगे वहां पे जब भी डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करोगे ना तो पच्चीस हजार रुपया जो है ना इसका आप ऐसा करना दो, पहला कितना पंद्रह हजार, दूसरा कितना दस हजार, ठीक है। और मशीनरी का डेप्रिसिएशन टेन परसेंट है, ध्यान में आ रहा है क्या? तो आप लोग क्या करोगे, पंद्रह हजार पे दस टक्का पूरे साल का लोगे, लेकिन इसके ऊपर जो दस टक्का लोगे तो अक्टूबर से मार्च मतलब छह महीने का ही लोगे, समझा क्या? तो ये कितना आएगा तुम्हारा पंद्रह सौ, ये कितना आएगा तुम्हारा पांच सौ, तो टोटल डेप्रिसिएशन कितना आएगा दो हजार आएगा। इसमें ये जो पीरियोडिक डेप्रिसिएशन निकालने का था ये एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट था, ठीक है। इसके दो इफेक्ट जाएंगे, क्या पहला बोलो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, दूसरा एसेट्स में से माइनस करना, ये आपको पता है, ठीक है, वेरी गुड। तीसरा अभी देखो इसमें और एक इंपॉर्टेंट क्या है, मार्क करो ये सारी चीजें। तीसरा और एक इंपॉर्टेंट क्या है, इन्वेस्टमेंट, तो provident fund investment, any investment is our asset, तो बैलेंस शीट के एसेट में चले जाएगा। इतना समझा के बताओ, ठीक है। अभी देखो इसके साथ साथ वहां पे आपका जो सिक्स्थ वाला एडजस्टमेंट है, goods worth rupees eight thousand were purchased on but included in the closing stock, तो मतलब ये अपना वहां पे अनरिकॉर्डेड परचेस है दोस्तों। कौन सा है, अनरिकॉर्डेड परचेसेस है, अनरिकॉर्डेड परचेस है। तो पहला इफेक्ट क्या जाएगा मुझे इसका बोलो, परचेस में इसको अपन ऐड करेंगे, और दूसरा क्या होगा बोलो, क्रेडिटर्स में भी इसको हम लोगों को ऐड वहां पे करना पड़ेगा। बोलो समझ में आया क्या?
दो चीजें याद रहेगी पक्का, राइट? बहुत अच्छा है। चलो अभी अपना कौन सा क्वेश्चन किया दोस्तों, अभी अपन ने सेवेंथ वाला किया, अभी एट्थ वाला क्वेश्चन मार्क करके रखना इंपॉर्टेंट, ठीक है। अभी देखो एट्थ में क्या इंपॉर्टेंट है, देखो ध्यान दो अच्छे से। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पे रेंट टेन मंथ है दस हजार, तो दो महीने का आउटस्टैंडिंग है। अभी अपन ने दो क्वेश्चन ऐसे देख लिया ऑलरेडी। तो पहला कहाँ पे जाएगा, पी एंड एल के डेबिट में आप ऐड करोगे दो हजार का, और दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में दो हजार आप लिख दोगे। ये पहला हुआ, समझा कि इसको आप वहां पे क्या कर देना, स्टार कर देना, ठीक है। दूसरा ये क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट दिया है, बैलेंस शीट एसेट लिख दो, ठीक है। प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन ये नया है, ये नया है, ये नया है, ओके। तो पहले क्या करने का, देखो ध्यान देना, इसका जब भी आपको प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन उन्होंने दिया है तो बैलेंस शीट ट्रायल बैलेंस मतलब एक इफेक्ट, तो ये आप कहाँ पे लिखोगे, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखोगे। जब भी अपन कंट्रीब्यूट करें, अपना खर्चा है बिजनेस का, तो पी एंड एल के डेबिट में, समझा। उसके आगे प्रोविडेंट फंड, फंड मतलब लाइबिलिटी, बैलेंस शीट लाइबिलिटी, समझ में आया क्या? यानी बहुत सारे बच्चे इधर गड़बड़ करेंगे। Interest on provident fund investment जो है, तो प्रोविडेंट फंड में से अपन ने इन्वेस्टमेंट किया, उसके ऊपर अपने को इंटरेस्ट मिला, तो ये आपका ऐड होगा प्रोविडेंट फंड में, ना कि इन्वेस्टमेंट में, याद रखना है बात, ठीक है। बहुत सारे बच्चे इसको क्या करेंगे पता है क्या, पी एंड एल के क्रेडिट में लिखेंगे, जो गलत हो जाएगा। आप समझ रहे हो ना मेरी बात। ये क्वेश्चन को आप वहां पे टेन स्टार करके रखा तो भी चलेगा, यहाँ पे गड़बड़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। Interest on provident fund investment will be added to the provident fund and not to the P and L credit and investment वगैरह वगैरह, समझा क्या? ये आपका हमेशा कहाँ पे ऐड होगा बोलो, प्रोविडेंट फंड में ही ऐड होगा, ठीक है। इसको मार्क करके रखना, ये चार चीजों को मार्क करके रखना दोस्तों, ठीक है। चलो अभी देखो नेक्स्ट, ये क्वेश्चन में इतना ही था दोस्तों। नाइन्थ वाले क्वेश्चन में फटाक करके आप लोग आ जाओ जरा, नाइन्थ वाले क्वेश्चन में आ जाओ, ठीक है। ओके मैं भी आ रहा हूँ नाइन्थ पे, आप भी आ जाओ नाइन्थ पे। तो देखो नाइन्थ वाला जो क्वेश्चन है ना, इसके एडजस्टमेंट में वहां पे दो चीजें मुझे इंपॉर्टेंट लगी। पहला, insurance is paid up to thirty June, star करके रखना। अभी देखो जनरली अपन जो इंश्योरेंस का प्रीमियम देते हो बारह महीने का देते, बराबर है क्या? अभी देखो अपना यहाँ पे ईयर एंड कब हो रहा, मार्च को, लेकिन उनका कब हो रहा, जून को, ठीक है। तो एक टाइमलाइन बनाएंगे, अपना हो रहा है यहाँ पे मार्च को ईयर एंड, यानी उनका हो रहा है कभी बोलो जून को, कोई बात नहीं, तीस जून को उनका ईयर एंड हो रहा है, ठीक है। अभी मैंने आपको क्या बोला, इंश्योरेंस जनरली बारह महीने का रहता है, तो यहाँ पे अगर ट्वेल्व मंथ खत्म हो रहा है तो चालू कब हुआ रहेगा, फर्स्ट जुलाई को हुआ रहेगा, समझ में आया क्या? जुलाई से जून होगा ना। तो मुझे आप लोग एक बात बोलो, करंट ईयर में वहां पे कितने महीने होते फिर, जुलाई से लेके मार्च तक, तो अप्रैल में छोड़, छोड़ दो, अप्रैल में जून छोड़ दो, अरे जुलाई से स्टार्ट होता है कि नहीं, तो वही से करो, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितने महीने हो गए, नाइन मंथ्स होते, समझा क्या? तो इसका मतलब ये होगा कि जो भी आपने इंश्योरेंस सात हजार पाँच सौ दिया है ना, ये सात हजार पाँच सौ तुम्हारा बारह महीने का है, तो नाइन महीने का कितना, तो ये करना पड़ेगा ना हम लोगों को यहाँ पे, ठीक है। तो जो भी आएगा इसका, ओके। तो आप लोग इतना समझ लो दोस्तों वहां पे कि ये जो तीन महीने का आपका आएगा ना, मान लो ये आपका आ रहा है एटीन सेवेंटी फाइव, ओके।
तो आप लोग क्या करोगे, पी एंड एल के डेबिट में से 7,500 लिख के 1875 आप माइनस करोगे एज अ प्रीपेड करके। समझ में आया क्या? यानी ये सेकंड इफेक्ट इसका कहाँ पे जाएगा, ये पहला इफेक्ट हुआ, दूसरा बैलेंस शीट के एसेट में चले जाएगा। इंपॉर्टेंट मार्क कर देना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट आगे इसमें और क्या इंपॉर्टेंट लगा मुझे, फोर्थ वाला, book value of plant and machine reduce to 13,000। तो पहले कितना था देखो, प्लांट एंड मशीनरी का वैल्यू 15 था, बाद में 13 करना है, लोग 13,000 से माइनस करते हैं, वैसा नहीं, 15 का 13 करना है, मतलब बैलेंस शीट के एसेट में 13 दिखेगा, तो 2000 का डेप्रिसिएशन होगा। पहला इफेक्ट पी एंड एल के डेबिट में, दूसरा बैलेंस शीट में से माइनस। क्लियर है क्या पक्का? ठीक है, चलो अभी अपन ने कौन सा किया दोस्तों, 9 कर लिया। अभी टेंथ क्वेश्चन पे आ जाओ तो इलस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएंगे अपने। देखो टेंथ क्वेश्चन में एज सच कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों, जो भी अपन ने अभी तक सारे किए ना वही सारी चीज उसमें रिपीटेड है, ठीक है। तो आप टेन को आप इग्नोर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, टेन को आप इग्नोर वहां पे कर सकते हो, ओके। चलो आगे देखो क्या दिया उन्होंने अभी नेक्स्ट, नेक्स्ट उन्होंने वहां पे हम लोगों को दिया। अभी अनसॉल्व क्वेश्चन पे आ जाओ, अनसॉल्व पे आ जाओ। चलो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम पूरा खत्म कर देंगे अपन, टेंशन मत लो, सारे इंपॉर्टेंट बोल दूंगा तुमको। देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ऐसा नहीं बोल रहा मैं, हर एक क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट की यहाँ पे मैं आपके साथ बात कर सकता हूँ। देखो मुझे नहीं लगता दोस्तों कि आप वहां पे कोई क्वेश्चन को स्किप कर सकते हो, क्योंकि अगर आप ये तरीके से करोगे तो आपके सारे क्वेश्चन ही हो रहे हैं ना, तो क्या टेंशन है मुझे बताओ, टेक्स्ट बुक के बाहर कुछ नहीं आता, ओके। देखो अभी सुनो मेरी बात, तो पहला यहाँ पे देखो 10% गवर्नमेंट बॉन्ड, ये ऑलरेडी अपन ने डिस्कस किया है, ओके। इसको आप वहां पे स्टार मार्क करके रखना, ये इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है इसके अंदर का। कैसे करोगे तो 40,000 के ऊपर 10%, 4,000 पूरे साल का, लेकिन इन्वेस्टमेंट किया अक्टूबर को, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च 6 महीने का, तो 2,000 का आपका इंटरेस्ट आएगा। इसका पहला इफेक्ट क्या आएगा बोलो, पी एंड एल के क्रेडिट में, दूसरा बैलेंस शीट के एसेट में ऐड कर दोगे। बोलो समझा क्या, पक्का क्लियर है? नेक्स्ट देखो क्या दिया आगे उन्होंने। अभी देखो ये इंपोर्ट ड्यूटी है परचेस, तो ये लिखो आप ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में, legal charges profit and loss के डेबिट में, मोटिव पावर मार्क रखने का इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे इधर गड़बड़ करते हैं, किधर, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में, वेयर हाउस रेंट बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। आगे एडवर्टाइजमेंट, इसको आप स्टार मार्क करके रखो, ये अलग है। अभी देखो उन्होंने क्या बोला यहाँ पे, एडवर्टाइजमेंट जो उन्होंने पे किया ना वो उन्होंने 2 साल का पे किया समझो, लेकिन उन्होंने पे कब किया, 1 जनवरी 19 को किया, तो अपना खत्म हो रहा है कभी बोलो 31 मार्च 19 को, तो मतलब ये जो 10,000 है ना ये 24 महीने का है और करंट ईयर में सिर्फ तुम्हारे 3 महीने ही आ रहे। ध्यान में आ रहा है क्या? देखो ये तुम्हारा करंट ईयर है, 1 अप्रैल से लेके 18 से लेके 31 मार्च 19, बराबर है क्या? अभी उन्होंने यहाँ पे पे किया 1 जनवरी को, यानी उनके 2 साल है ना कब खत्म होंगे, एक इधर, मतलब कैसे बोलो आपको, इकतीस दिसंबर 20 को खत्म हो रहा है ये पहला साल, तो उससे हमको कोई मानी, उसके आगे दूसरा साल है। तो करंट ईयर में कितने महीने आ रहे हैं, जनवरी फरवरी मार्च, तीन ही महीने ना, तो मतलब ये जो दस हजार है क्या, ये चौबीस महीने का है, तो तीन महीने का कितना ये निकालने का इतना, और इतना ही अमाउंट पी एंड एल के डेबिट में लिखने का। समझ रहे हो क्या? जैसे मैं आपको अगर बोलूँ ना तो देखो कितना आएगा, एक सेकेंड रुको मैं आपको कैलकुलेट करके बता देता हूँ, ठीक है। देखो दस हजार अपॉन आठ कर देता हूं मैं, ठीक है, तो बारह सौ पचासी मेरे पी एंड एल के डेबिट में जाएगा, ओके। यानी बाकी का जो भी रहेगा ना तुम्हारा कितना रहेगा, आठ हजार सात सौ पचास, ये जाएगा बैलेंस शीट के एसेट में। समझा क्या क्या किया मैंने, ध्यान में आ रहा है? वेरी गुड। नेक्स्ट अभी क्या करना है यहाँ पे देखो, ये freehold property balance sheet asset याद रखना, यहाँ पे गड़बड़ हो सकता है। फिर अभी एडजस्टमेंट पे आ जाओ, अनइंश्योर्ड गुड्स आठ हजार वेयर स्टोलन, इंश्योरेंस ही नहीं है दोस्तों, मार्क करो। तो पहला कहाँ पे जाए, गुड्स गया ट्रेडिंग के क्रेडिट में या परचेस में से माइनस कुछ भी करो आपको जो करना है। दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, इंश्योरेंस नहीं तो बैलेंस शीट में आने का वहां पे कोई संबंध नहीं है, ओके। आगे देखो क्या बोल रहा है, mister Patil our customer become in could pay could not pay debt five hundred, तो ये क्या आपका बैड डेट्स हो गया, बस लिख के रखना, ठीक है। इसके दो इफेक्ट, पहला पी एंड एल के डेबिट में, दूसरा डेटर्स में से माइनस। समझा ना पक्का? ध्यान में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है दोस्तों, कमेंट करके बताओ यार। चलो नेक्स्ट देखो अभी फटाक करके सेकंड वाले क्वेश्चन में है ना, नेक्स्ट सेकंड वाले क्वेश्चन में ये पेटेंट वाला एडजस्टमेंट, एक सेकंड रुको, second question, okay page number 56 right, ठीक है। अभी समझो मेरी बात, ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो देखो इसके अंदर है ना, उन्होंने यहाँ पे क्या बोला है, partners entitled to the commission, ये मार्क करो। इसका पहला इफेक्ट बिजनेस देगा तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, दूसरा कैपिटल में प्लस करोगे, पार्टनर का फायदा मतलब कैपिटल में प्लस करोगे, समझा। उसके साथ साथ यहाँ पे देखो सेवेंथ वाला मार्क करना, ओके, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो पार्टनर का जो भी कैपिटल होगा, ओके, उसके ऊपर आप दोगे इसको, तो पहला पी एंड एल के डेबिट में और दूसरा कैपिटल में क्या करोगे आप, अगर करंट अकाउंट रहता तो करंट में ऐड किया रहता, नहीं रहता तो कैपिटल में ऐड कर देने का, समझा ना। ये मार्क करके रखना इंपॉर्टेंट था, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या बोल रहा है, तीसरे क्वेश्चन पे आ जाओ। तीसरे क्वेश्चन में जो पांचवा एडजस्टमेंट, insurance is paid for fifteen months, okay, तो देखो ना अठारह का बोल रहा है ना, अपना कब हो रहा है खत्म, उन्नीस पे, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो इंश्योरेंस है ना ये पंद्रह महीने का है, तो बारह महीने का कितना, बारह सौ, सॉरी हाँ बारह सौ, समझा क्या। तो आप क्या करोगे, पी एंड एल के डेबिट में लिखोगे बारह सौ यानी बैलेंस शीट के एसेट में कितना लिखोगे तीन सौ, क्योंकि तीन सौ तुम्हारा प्रीपेड हो जाएगा। क्लियर है क्या बताओ, ठीक है। बहुत इजी है दोस्तों, सिर्फ ये एडजस्टमेंट को इंपॉर्टेंट मार्क करके रखते जाओ, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो क्या दिया हुआ अभी उन्होंने, फोर्थ वाले क्वेश्चन में आ जाओ। फोर्थ वाले क्वेश्चन में एक्सपोर्ट ड्यूटी कहाँ पे जाएगा, पी एंड एल के डेबिट में। एडवर्टाइजमेंट तीन साल का भी आपको आना चाहिए, ठीक है। चालू हुआ एक दस से, हाँ, तो मतलब करंट ईयर में क्या होगा, एक दस से देखो तीन साल का तो चार हजार आठ सौ, एक तीन साल का मतलब डिवाइडेड बाय थ्री।
ओके, तो आप वहां पे एक साल का कितना 1200, ठीक है, इतना समझा क्या। लेकिन करंट ईयर में उसने एक दस को पे किया, मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, समझा क्या। तो करंट ईयर का सिर्फ छह महीने का खर्चा है, तो 1200 में से करंट ईयर का सिर्फ छह महीने का है। ओके, तो पी एंड एल के डेबिट में कितना जाएगा आप लोगों का, जाएगा 600, यानी अट्ठेचालीस सौ में से छह, छह सौ माइनस करने का बाकी का जो भी है 4200, ये आपका जाएगा बैलेंस शीट के एसेट में। समझ में आ रहा है क्या पक्का मैं क्या बोल रहा हूँ दोस्तों? ठीक है, आई होप आप लोगों को ये जो सारी चीजें मैं बोल रहा हूँ आपको समझ में आती होगी, ठीक है ना। एक बार मैं वापस कैलकुलेट करता हूँ, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक लग रहा है मुझे। देखो अट्ठेचालीस, आ, ये 1600 आता है ना दोस्तों, ठीक है ना, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट ना, तो मेरा पी एंड एल के डेबिट में 800 जाएगा, 1600 का आधा 800 जाएगा, यानी बाकी का जो भी है मेरा 4000 ये कहाँ पे जाएगा, बैलेंस शीट के एसेट में चले जाएगा, ठीक है। अभी समझा क्या? चलो ये भी हो गया अपना। और फोर्थ क्वेश्चन में कुछ इंपॉर्टेंट नहीं मार्क किया है मैंने। यस, फिफ्थ पे आ जाओ। अभी देखो फिफ्थ पे अभी वर्क्स मैनेजर, जो भी टर्म के पहले वर्क्स है फैक्ट्री रहेगा तो ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट याद रखना, वर्क्स है फैक्ट्री तो ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट, ठीक है। उसके आगे मोटिव पावर, मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस किया ये trading account debit, okay. Unproductive wages, unproductive अगर रहेगा तो profit and loss debit, productive रहेगा तो ट्रेडिंग डेबिट, ठीक है। उसके आगे उन्होंने हम लोगों को और क्या दिया है मुझे बताओ। यस, इतना ही इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। देखो सिर्फ एक बात मैं आप लोगों को और बोलना चाहता हूँ, ठीक है, एक मार्क करके रखना आप लोग, मेरे से छूट गया था वो अच्छा हुआ याद आया। थर्ड वाला एडजस्टमेंट जो दिख रहा है क्या आपको, इसके ऊपर आ जाओ जरा थर्ड पे, मोटिव पावर इंक्लूड 500 डिपॉजिट। तो क्या करने के इसका मोटिव पावर मतलब ट्रेडिंग में लिखा था तो ट्रेडिंग अकाउंट में से माइनस करने का, एंड डिपॉजिट है ना ये, तो बैलेंस शीट के एसेट में लिखने का, बैलेंस शीट के एसेट में लिख देने का। बोलो समझा क्या? इसके साथ साथ सिक्स वाला देखो, बिल्स रिसीवेबल इंक्लूडेड डिसऑनर, तो अपन ने ऑलरेडी पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था इलस्ट्रेशन में। पहला क्या करने का, बिल्स रिसीवेबल में से माइनस एंड डेटर्स में प्लस, डेटर्स में प्लस, ये मार्क करके रखो, ठीक है। इतना किया क्या मुझे बताओ जल्दी से आप लोगों ने दोस्तों, यस और नो बताओ, ठीक है। चलो अभी सिक्स पे आ जाओ, सिक्स वाले पे आ जाओ जल्दी से, क्या दिया है देखो फटाक करके। अभी ना सिक्स्थ में मेरे हिसाब से मेरे को ये जो थर्ड है ना ये इंपॉर्टेंट लगा, one eight patent to be write off, ठीक है। तो पेटेंट कितना है देखो यहाँ पे अपना पेटेंट अपना एसेट होता है वैसे 2000 है ना, 2000 का वन एट तो राइट ऑफ कर रहे हैं, तो 2000 अपॉन एट तो कितना 250। तो आप क्या करोगे 250 जो है ना 250 ये आप वहां पे लिखोगे पी एंड एल के डेबिट में, और दूसरा क्या करोगे पेटेंट में से माइनस कर दोगे बैलेंस शीट के एसेट में, समझा कितना 250। बोलो क्लियर है क्या तक? आई होप आपको समझ में आता होगा दोस्तों। डन पक्का?
पहला पी एंड एल के डेबिट में, दूसरा पेटेंट में से माइनस। आगे देखो उन्होंने क्या दिया दोस्तों हम लोगों को, नेक्स्ट पार्ट ऑफ फर्नीचर, ठीक है, इसको मार्क करके रखना। अभी देखो टोटल फर्नीचर कितना है आप लोगों का, तेरह हजार, ठीक है। उसमें से आप दो पार्ट करोगे, आठ हजार आपके पास पूरे साल है यानी पांच हजार आपने एक अक्टूबर को वहां पे लिया है, ओके। तो जब आप इसके ऊपर डेप्रिसिएशन करोगे तो आप वहां पे बारह महीने का करोगे, इसके ऊपर आप सिक्स महीने का करोगे, अक्टूबर से लेके मार्च तक, ठीक है। चलो अभी देखो नेक्स्ट क्या दिया है अपने को important, allow interest on capital, ये अपना ऑलरेडी हो चुका है, याद रखना। पहला क्या जाएगा, पी एंड एल के डेबिट में जाएगा और दूसरा कैपिटल में आप लोग क्या करोगे बोलो, इसको प्लस कर दोगे। समझा क्या नहीं समझा बोलो, डन। चलो अभी आ जाओ जल्दी से सेवेंथ के ऊपर दोस्तों। सेवेंथ में देखो क्या इंपॉर्टेंट है, ये लास्ट वाला ही मुझे इंपॉर्टेंट लगा। Goods दो हजार sold but not delivered, no entry is pass. तो पहले क्या करोगे बोलो, debtors account debit to sales account, entry कर देना, डेटर्स टू सेल्स। तो पहला इफेक्ट क्या जाएगा, डेटर्स में इसको आप ऐड कर दोगे, दूसरा क्या करोगे बोलो, सेल्स में आप इसको वहां पे ऐड कर दोगे। ये अनरिकॉर्डेड सेल वाली चीज यहाँ पे वो बोल रहे थे, ठीक है। यहां तक हुआ क्या बच्चों मुझे बताओ, पक्का किया क्या आप लोगों ने सारी चीजें? आई होप आपने जरूर किया होगा, ठीक है। ऐसे हर चैप्टर के मैं आपको बना के दूंगा, टेंशन मत लो, ओके, सब आपका अच्छे से हो जाएगा, डोंट वरी, राइट। चलो अभी देखो आठवां देखो जल्दी से क्या दिया आठवें का, लैंड एंड बिल्डिंग एडिशनल बीस हजार, तो वही है डेप्रिसिएशन के लिए किया हुआ है उन्होंने, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे उन्होंने कब लिया था, फर्स्ट जुलाई को लिया, तो पचास हजार के दो पार्ट करो, पहला तीस हजार दूसरा बीस हजार, ठीक है। तीस हजार के ऊपर डेप्रिसिएशन बारह महीने का पूरा लेना, लेकिन बीस हजार को लोगे तो जुलाई से आगे लेना है, तो अप्रैल में जून छोड़ दो, तो इसके ऊपर आप सिर्फ नाइन मंथ्स का वहां पे डेप्रिसिएशन ले लोगे, तो ये इंपॉर्टेंट मार्क करना, ठीक है। उसके साथ साथ टेन परसेंट बैंक लोन जो है इसको स्टार करना। बैंक लोन आपने लिया है तो मतलब तीस हजार के ऊपर आपको दस टक्का पूरे साल का उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, लेकिन आपने लोन लिया फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा अक्टूबर से मार्च तक का, मतलब छह महीने का, समझा क्या। तो आप क्या करोगे, तीस हजार का दस टक्का इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व आप वहां पे करोगे तो यह आएगा पंद्रह सौ। इसका पहला आपका इफेक्ट जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, क्योंकि आप इंटरेस्ट दोगे आपका खर्चा होगा, और सेकंड आप लिखोगे बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, बात खत्म। बोलो समझा कि इतना डन क्या बताओ, ये आप वहां पे लिख लेना, ये वर्किंग नोट में लिख देने का, ठीक है। यस आगे देखो, अभी देखो नेक्स्ट उन्होंने क्या दिया हम लोगों को, यही क्वेश्चन के अंदर का, अ, एक सेकेंड रुक जाओ सिर्फ अभी जरा। हाँ अभी देखो उन्होंने यहाँ पे हमको ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ है, देखो ये क्वेश्चन में अलग ही है, आपको उन्होंने यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट क्या किया है बोलो, दिया हुआ है। अगर आपको उन्होंने ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ रहता है तो ट्रेडिंग अकाउंट करने कोई जरूरत ही नहीं है, direct profit and loss account बना देने का, समझा ना। यस वेरी गुड। नेक्स्ट चलो नाइन्थ पे आ जाओ अभी जल्दी से आप लोग फटक करके। नाइन्थ में ना ये जो डिबेंचर है ना, ये एक इंपॉर्टेंट है, stock of postage stamp, postal stamp, ये कहाँ पे जाएगा, बैलेंस शीट के एसेट में जाएगा, स्टॉक है खत्म। यानी डिबेंचर का तो आठ हजार आप के ऊपर आठ टक्का, तो एट एट सिक्स फोर्टी तुम्हारे पूरे साल का इंटरेस्ट तुमको मिलेगा, ओके।
लेकिन यहाँ पे तुमने परचेस कब किया? एक दस को, मतलब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, छह महीने का ही मिलेगा। तो कितना आएगा? 320। तो पहला इसका इफेक्ट क्या जाएगा दोस्तों? प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में और दूसरा बैलेंस शीट के एसेट में। समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है दोस्तों? तो 10 वाला देखो, अभी लास्ट वाला क्वेश्चन देखो आपका क्या दिया उन्होंने यहाँ पे। तो ये क्वेश्चन अगर आप देखोगे ना दोस्तों तो आपको यहाँ पे ध्यान में आएगा, इस क्वेश्चन के अंदर आपको जो सेकंड वाला एडजस्टमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Sales include sale of machinery, तो आप क्या करो, पहला इसका इफेक्ट सेल्स में से माइनस कर दो क्योंकि सेल नहीं है ना आपका, और दूसरा मशीनरी में से भी माइनस कर दो क्योंकि मशीनरी का सेल हुआ है। ओके, इसको मार्क करके रखना, बच्चे गड़बड़ कर सकते हैं। आगे each partner is entitled to commission 1% of gross profit, ठीक है, तो ग्रॉस प्रॉफिट निकालना, उसका 1% करना, और इसका इफेक्ट क्या जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में पहला इफेक्ट, और दूसरा कहाँ पे जाएगा बोलो? पार्टनर कैपिटल के इसमें ऐड करने का, सेम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के भी वहां पे आपका हो जाएगा। ध्यान में आया क्या? तो देखो इस तरीके से आप लोगों के जो भी आपके क्वेश्चंस थे ना Partnership Final Accounts के, ये सारे क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिए, ठीक है। मैं वापस बोल रहा हूँ, नोटबुक लेना, नोटबुक के पहले वहां पे लिखना इलस्ट्रेशन 1 में क्या इंपॉर्टेंट है, इलस्ट्रेशन 2 में क्या इंपॉर्टेंट है, 3 में क्या है, उसके इफेक्ट्स लिख के रखना, उतना पढ़ के जाना, टेंशन नहीं लेने का बिल्कुल। समझ में आया? इतना करोगे तो सारे क्वेश्चन करने जैसा फील भी होगा, कॉन्फिडेंस भी आएगा। और मैं ये नहीं बोल रहा सिर्फ इतना करना है, 2-3 क्वेश्चन आप करो ना, पूरे सॉल्व करो, लेकिन सब करना पॉसिबल नहीं ना यार बच्चों, समझा क्या? एक चैप्टर में मान लो 20 क्वेश्चन है तो 10 चैप्टर में लोग 200 क्वेश्चन रहेंगे, तो क्या सारे क्वेश्चन कर सकते हैं क्या आप? नहीं कर पाओगे ना यार। तो हर एक क्वेश्चन कवर भी होना चाहिए, तो इसलिए आपको ये सब मैंने करके दिया हुआ है, ऑलरेडी दिया है सब करके, सिर्फ लिखना है अभी आपको, इतना तो कर पाओगे ना यार। इसको बोलते हैं स्मार्ट स्टडी, समझा क्या? यस, तो आई होप आपको ये वीडियो वहाँ पे अच्छा लगा होगा, इससे आपको बहुत फायदा होगा दोस्तों अगर आप ईमानदारी से सारी चीज़ें करोगे। मैं ऐसे उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि आपको ये आइडिया कैसा लगा। अगर आपको लगा कि नहीं ये जेन्युइनली अच्छा है तो ही मैं नेक्स्ट वीडियो वहाँ पे बनाऊंगा। आप मुझे वैसे कमेंट में बोल देना, अगर अच्छे कमेंट्स आते हैं, आप लोगों के लाइक्स आते हैं, सपोर्ट मिलेगा, तो आपको अगले चैप्टर का भी ऐसे मैं बना के वहाँ पे दे दूंगा। और आपके जितने भी फ्रेंड्स जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं, जरूर ये वीडियो को आपके सारे दोस्तों तक शेयर कर देना, ठीक है। तो yes, that's it for today, then मिलते हैं अपन वहाँ पे अगले वाले वीडियो में।
सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को पक्का लाइक करना, चैनल पे नहीं रहेंगे तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब करना, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं सारे फ्रेंड्स तक ये वीडियो को पक्का शेयर करना और कमेंट करना आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है दोस्तों ये हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स है, इसके ऊपर आप हमसे कनेक्टेड रह सकते हो। तो मिलते हैं फिर अपन दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।